जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बेहतर होंगे और अपनी तैयारी अब तो आप सभी लोग स्टार्ट कर दिए होंगे, वो भी बहुत अच्छे तरीके से। दोस्तों, आप सभी भाई बहन जो भी कैंडिडेट यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के बीच में अभी भी गर्मा गर्मी का माहौल है। तो वो गर्मा गर्मी का माहौल क्यों है वो तो आप सभी लोग जानते ही हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में आपके जो गर्मा गर्मी का माहौल बना हुआ है उसको थोड़ा सा शांत करते हैं, ताकि आप कंसंट्रेट होकर के, एकाग्र होकर के अपनी तैयारी को कर सको, क्योंकि बिना तैयारी के कुछ भी होने वाला नहीं है। पेपर अगर 11 फरवरी को भी होता है तो भी आपकी तैयारी ही वहाँ पर आपको सिलेक्शन दिलाएगी। ये बात कहने से कि 11 फरवरी को नहीं होगा या 11 फरवरी के बाद में होगा या 11 फरवरी को ही होगा, इस बात से आपका सिलेक्शन वहाँ पर नहीं होता है। और एग्ज़ाम 11 फरवरी को होगा कि नहीं होगा, इसके बारे में भी आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपके दिमाग में जो अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है उसको पहले थोड़ा सा शांत करते हैं। तो देखिए, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जब से नोटिस आने का सिलसिला शुरू हुआ है, जिसमें पहले नोटिस आई जिसको सबने बताया कि ये फेक है और उसमें कुछ बातें भी इस तरीके से लिखी गई थी जिसकी वजह से वो फेक है, ये बात यहाँ पर क्लियर हो जाती है। लेकिन उसके बाद में जो उसी दिन एक दूसरी नोटिस वायरल होती है जिसमें ये साफ-साफ लिखा होता है कि परीक्षा कराने के लिए जो परीक्षा केंद्रों का चयन करना है उसके कौन-कौन से मानक हैं, उसके आधार पर उनका चयन किया जाना चाहिए, जिसको बहुत सारे लोगों ने बताया कि हाँ ये नोटिस सच है। हाँ वो नोटिस सच है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। लेकिन जो दूसरी वाली नोटिस है वो सच है, वो ये बात भी तय नहीं करती है कि जो पहली वाली नोटिस है वो भी सच है, या दूसरी वाली नोटिस अगर सच है तो वो ये बात को क्लियर नहीं कर पाती है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो 11 फरवरी को ही होने वाला है। तो आप सभी लोगों को क्या करना है कि जो दूसरी वाली नोटिस है, इस नोटिस को सही मानते हुए आपको कहीं ये नहीं समझ लेना है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 11 फरवरी को फिक्स है। अगर आपका एग्ज़ाम 11 फरवरी को होता है तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, लेकिन अभी भी ये बात क्लियर नहीं है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो ग्यारह फरवरी को ही है, और ये क्लियर क्यों नहीं है तो वो बात भी मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। देखो, जो दूसरी वाली नोटिस है ये आपको अभी पता चला है, ये आज के करीब करीब तीन चार पाँच महीना पहले ही एक नोटिस आई थी। अब हमारे जनपद में आई थी, अब पता नहीं सभी जनपदों के पास वो नोटिस भेजी गई थी कि नहीं भेजी गई थी, मुझे नहीं पता है, लेकिन हमारे जनपद में आई थी और वो बाकायदा सभी लोगों को मिली भी थी। हर थानों पर उसको सर्कुलेट किया गया था कि आपके थाना क्षेत्र में जितने भी ऐसे स्कूल हैं, जितने भी ऐसे कॉलेजेस हैं जो परीक्षा करा सकते हैं, यानी कि जिनके पास वो सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं, जिसमें बेंच की व्यवस्था होगी, उनके जो रूम्स हैं उसमें दरवाजे लगे होने चाहिए, खिड़कियाँ लगी होनी चाहिए, यानी नकल की कोई व्यवस्था ना हो, उनके पास अच्छा सा ग्राउंड हो और बाकी सिक्योरिटी जो भी मानक होते हैं वो सभी चीज़ें होनी चाहिए, तो उनके नाम यहाँ से मांगे गए थे। तो ये बात आज के बहुत दिन पहले हो चुकी थी, यानी भर्ती बोर्ड तब भी चाह रहा था पेपर कराना है, लेकिन शायद भर्ती नहीं आ पाई किसी कारणवश, जिसकी वजह से वो बात वहीं की वहीं रह गई। और अब चूंकि भर्ती बोर्ड बिल्कुल चाह रहा है कि नहीं हमें पेपर तो कराना ही कराना है, सारी चीज़ें उसने तैयारी कर ली हैं, तो हो सकता है कि भर्ती बोर्ड ने एक बार फिर से ये रिमाइंडर भेजा हो कि हाँ सभी जनपदों में जितने भी कॉलेजेस हैं, जितने भी स्कूल्स हैं जो पेपर करा सकते हैं, परीक्षा करा सकते हैं, उन सभी की सूची हमको चाहिए ताकि हम ये बात तय कर सकें कि हाँ कितने हमारे पास सेंटर अवेलेबल हैं, कितने बच्चों का हम परीक्षा यहाँ पर करा सकते हैं। और ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि ये जो नोटिस वायरल हो रहा है मानक वाला ये सभी जनपदों में भेजा जाए। हो सकता है कि कुछ जनपदों ने उस समय ही अपना डाटा बना करके भेज दिया होगा, तो जिस जिस जनपद का डाटा उनके पास होगा, हो सकता है कि उन जनपदों के पास रिमाइंडर ना जाए, और जिस जनपद ने डाटा नहीं भेजा होगा कि हाँ हमारे जनपद में कितने हैं, उनके पास फिर से रिमाइंडर किया गया होगा कि हाँ आपके यहाँ हमने इसके पहले भी भेजा था तो आपने उसके बारे में कोई भी सूचना हमें नहीं दी थी, तो अब त्वरित कार्यवाही करते हुए इसकी सूचना हमें यहाँ पर दी जाए। ये प्रोसेस यहाँ पर हो सकता है। तो इसकी वजह से आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि अरे ये सेंटर भी तैयार हो रहा है। भाई सेंटर नहीं तैयार किया जाएगा तो फिर आपका एग्जाम कहाँ कराया जाएगा, ये बात तो आप समझ सकते हैं ना। तो ये सेंटर तैयार करने की व्यवस्था की जा रही है, इससे आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आ, किसी बच्चे का कमेंट आया था कि हाँ सर हमें बहुत डर लग रहा है, इतनी जल्दी हमारा Exam हो रहा है। तो देखो डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, Exam इतनी ही जल्दी होता है। ऐसा नहीं है कि फॉर्म भरने के पाँच छः सात महीने बाद आपका Exam कराया जाए तब भी आप परेशान होने लगोगे कि फॉर्म हमने तब भर दिया था और Exam हमारा अब हो रहा है, जैसे आप सभी लोग रेडियो ऑपरेटर के बारे में जानते हो। वहाँ पर भी पढ़ाई करने में मन नहीं लगता है। तो बेहतर यही होता है कि फॉर्म हमारे स्टार्ट हो जाए, एक महीना या पंद्रह दिन जितने भी दिन हमको फॉर्म भरने के लिए मिलते हैं वो, और उसके बाद में एक से डेढ़ महीना अगर हमको और मिल जाता है, मतलब आप कुल ये समझ सकते हो कि जिस दिन आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाता है वहाँ से अगर दो से ढाई महीने आपको मिल जाते हैं तो आपकी तैयारी इतने में कंप्लीट हो जाती है। क्योंकि बात करें अगर इन दो ढाई महीने की, तो किसी भी बच्चे का अगर कोई फ्रेशर है तो इन दो ढाई महीने में पढ़ करके उसकी तैयारी नहीं होती है। Exam में सिलेक्शन लेने के लिए इन दो ढाई महीनों में अपनी तैयारी को और बेहतर करने के लिए उसको पहले एक साल पहले से पढ़ना पड़ता है। तो आप में से जिसका भी सिलेक्शन होने वाला है, जो भी बच्चे वर्दी को पहनने वाले हैं, श्योर है आप सभी लोग पहले से बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हो। और ये जो दो ढाई महीने आपको मिलेंगे ना पेपर के पहले, यहाँ पर आप केवल उन चीज़ों को रिकॉल करोगे, उन चीज़ों का रिवीजन करोगे बस। तो आप सभी लोगों को मैं बस एक ही बात बताना चाहूँगा, और इसके पहले भी मैं आपको कह रहा था कि अगर मान लो भर्ती बोर्ड ने Exam की डेट अनाउंस कर दी और बहुत जल्दी आपका Exam हो जाएगा, फिर आप क्या करोगे? तो तैयारी को करते रहना है। और मैं फिर ये कह रहा हूँ कि युद्ध का आगाज हो चुका है, बस शंख बजने की देरी है। तो आपको क्या करना है, अपने हथियारों में धार लगाने के बाद में हमेशा रेडी रहना है कि Exam कभी भी हो जाए, युद्ध कभी भी हो जाए, हम हमेशा तैयार हैं, हमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो Exam दस दिन के अंदर करा लेते हैं फिर भी हम Exam देने के लिए तैयार हैं। तो उम्मीद है कि बातें आपको समझ में आ गई होंगी और ये जो गर्मा गर्मी वाला माहौल है ये भी आपके मन का थोड़ा सा शांत हो गया होगा, और इस गर्मा गर्मी के माहौल से बाहर निकलिए और अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए बेहतरीन तरीके से। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। जय हिंद।